सभी को राम राम दोस्तों। वनडे वर्ल्ड कप का तीसरा मैच बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान के बीच में खेला जाएगा। ये दोनों टीम इस मैच से अपने अपने वर्ल्ड कप अभियान को शुरू करेंगी। इस मैच का आयोजन धर्मशाला में स्थित himachal pradesh cricket association stadium में होगा। आइए हम आपको इस मैच के लिए दोनों मैचों की प्लेइंग 11 पिच रिपोर्ट समेत तमाम ज़रूरी बातें बताते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे वीडियो आप देख रहे हैं ना? चैनल को सब्सक्राइब भी किए होंगे। अगर नहीं किए हैं तो जल्दी कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही अपडेट हमारे चैनल में आते रहेंगे। बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान के बीच हेड टू हेड मैच की बात करें तो बांग्लादेश का पलड़ा भारी है। इन दोनों टीमों के बीच पंद्रह वनडे मैच खेले गए हैं, जिनमें से बांग्लादेश को नौ मैचों में जीत मिली है, जबकि अफ़गानिस्तान को छः मैचों में जीत हासिल हुई है। इस दोनों टीमों के बीच हुए आखिरी वनडे मैच में भी बांग्लादेश को नवासी रनों से जीत हासिल हुई थी। तो दोस्तों, अब आपको बताते हैं इस टीम की पिच रिपोर्ट और दोनों टीमों के बारे में। तो दोस्तों, पहले बताते हैं आपको पिच रिपोर्ट। तो दोस्तों, इस मैच में मौसम साफ रहना, रहने का अनुमान है। मदद का मैदान का औसत तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रहेगा। वहीं धर्मशाला की पिच हमेशा बल्लेबाजों के लिए मददगार साबित हुई है। इस पिच पर बल्लेबाजी खूब रन बना सकते हैं, लेकिन तेज़ गेंदबाजों के लिए भी मदद मौजूद रहती है। मैदान पर ज़्यादातर टीम टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला करती है, क्योंकि अक्सर बाद में गेंदबाज गेंदबाजी करना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आपको अभी बताते हैं बांग्लादेश की संभावित प्लेइंग 11। तो सबसे पहले से शुरू करता हूँ। तौहीद हृदय, उसके बाद नजमुल हुसैन शांटो, मेहदी हसन मिराज, कप्तान रहेंगे शाकिब अल हसन, साथ ही मेहदी हसन, मोहम्मदुल्लाह, लिटन दास, मुशफिकुर रहीम जैसे सबसे धुरंधर और सबसे पुराने बल्लेबाज भी टीम में मौजूद रहेंगे। साथ ही मुस्तफिजुर रहमान, तस्किन अहमद और शोरीफुल इस्लाम। और आप आपको बताने जा रहा हूँ अफ़गानिस्तान की संभावित प्लेइंग 11। हसमतुल्लाह शहीदी कप्तान रहेंगे, साथ ही इब्राहिम जदरान, आर शाह, तजीबुल्लाह जदरान, मोहम्मद नबी, Azmatullah Omarzai, Rahmanullah Gurbaz wicket keeper रहेंगे। मुजीबुर रहमान और साथ ही पूरे विश्व में विश्वविख्यात rashid khan, साथ ही फजल हक फारूकी और नवीन उल हक। तो दोस्तों, कैसा लगा हमारा ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो? जल्द ही कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और ऐसे ही नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए और वर्ल्ड कप के तमाम अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। जल्दी।